क्या आप एक ग्राफिक डिज़ाइनर हैं? क्या आपको लगता है कि आप बहुत अच्छे डिज़ाइन बनाते हैं? क्या आपको बिलीव है अपने आप पर कि आपको काम मिलेगा और आप काम कर सकते हैं? तो ये वीडियो फिर आपके लिए है। मेरा नाम विजेंद्र है और मैं आपको ये बताऊंगा कि कैसे हम काम ला सकते हैं, कैसे एक अच्छी ईमेल लिख सकते हैं, कैसे ईमेल लिखना चाहिए। देखिए, हॉनेस्टी के साथ वीडियो को शुरू करते हैं। मैं आपको पहले ही बता देता हूं कि मैं प्रोफेशनल राइटर नहीं हूं, मुझे राइटिंग नहीं आती है, मैं ज़्यादा अच्छा नहीं लिखता हूं। लेकिन जो भी मैंने लिखा या जो भी ईमेल मैंने लिखी, मुझे उस पर रिस्पॉन्स होने के चांस ज़्यादा रहे और मैंने ज़्यादा ईमेल्स तो नहीं लिखी हैं अभी। जो भी काम हमें अभी तक मिला है वो हमारे यूट्यूब चैनल के थ्रू मिला है। हमने यूट्यूब पे कहते हैं कि आप हमसे काम करवा सकते हैं, तो वहाँ से कुछ क्लाइंट्स आते हैं, वहाँ से हमें काम मिलता रहता है। तो यूट्यूब के लिए थैंक्स बोलते हैं। लेकिन जिनको हमने ईमेल किया वो पहला ईमेल था जिनको हमने मैनुअली एक ईमेल किया कि सर हम आपके साथ काम करना चाहते हैं, तो उन्होंने भी इंटरेस्ट दिखाया काम करने के लिए, तो हमने काम साथ में किया, काफ़ी अच्छा काम किया है। लेकिन बात करते हैं कि आप कैसे ईमेल कर सकते हैं और आपको कैसे काम मिल सकता है, तो यही बात करेंगे। मैं कोई प्रोफेशनल नहीं हूँ ईमेल लिखने में, जो भी मैंने लिखा वो आपको एज अ हॉनेस्टी साथ पेश करूँगा। तो प्लीज़ इस वीडियो को आप ध्यान से देखिए, हो सकता है कि आपके लिए वीडियो बहुत हेल्पफुल हो। थोड़ा सा हम थियोरेटिकल चलते हैं, एक दो मिनट लूँगा आपके मैं। तो पहली बात यह है कि जिन चैनल्स को मैं देखता था, चाहे वो चैनल फाइनेंस से हों, सेल्फ ग्रोथ से हों, जिन भी चैनल्स को मैं देखता था, मुझे ये लगता था कि इनकी थंबनेल और बेटर हो सकती हैं या मैं इनकी थंबनेल को बेटर कर सकता हूँ। मुझे लगता था कि मैं इनकी वीडियोज़ को बेटर कर सकता हूँ, मैं अच्छे से एडिट कर सकता हूँ। अगर आप जिनकी भी वीडियोज़ देखते हैं, पहली बात तो कि आपको उस टॉपिक में इंटरेस्ट है तभी तो आप उनकी वीडियो देख रहे हो। दूसरी बात यह है कि आपको लगता है कि आप वो कर सकते हो। कई बार तो क्या होता है, क्लाइंट्स हमारे पास आते हैं और हमको समझा ही नहीं पाते हैं कि उनको चाहिए क्या है और हमें देना क्या चाहिए। तो यहाँ पर एक बात क्लियर है कि उनको क्या अच्छा लग सकता है और आप क्या अच्छा बना के दे सकते हो। जो अनुराग ऋषि चैनल है यूट्यूब पर, ये काफ़ी अच्छे व्यक्ति हैं। इनका मैं चैनल काफ़ी समय से देखता आ रहा हूँ, करीब चार पाँच साल पहले से। इवन जब इन्होंने वीडियो डालना स्टार्ट किया था, जब ये मोबाइल से शूट करते थे, तब से मैं इनकी वीडियो देखता आ रहा हूँ। तो इनकी मैंने काफ़ी वीडियो देखी है। तो मुझे कहीं ना कहीं लगता था कि मैं इनकी थंबनेल को बेटर कर सकता हूँ, मैं इनकी वीडियो एडिटिंग के लिए बेटर कर सकता हूँ। तो फिर मैंने सोचा कि मुझे इनको एक ईमेल लिखना चाहिए कि मैं आपके लिए बेहतर कर सकता हूँ या मैं आपका काम कर सकता हूँ। तो मैंने किस तरीके से ईमेल लिखा, आइए उस बारे में बात करते हैं। मैंने यहाँ पर मैं आया मेल्स में और मैं आपको मेल्स दिखाता हूँ अनुराग सर की मैंने किस तरीके से मेल लिखा। तो मेरी इंग्लिश इतनी अच्छी नहीं है, पहले बता देता हूँ, कहीं पर गलतियाँ हो सकती हैं। तो मैंने अपनी बात रखने की कोशिश की और उनको बात पसंद आई, बस इतनी कहानी है। सबसे पहले जो सब्जेक्ट मैंने लिखा, सब्जेक्ट में लिखा डियर अनुराग सर। तो नाम लिखना अच्छा होता है, सबको अपना नाम अच्छा लगता है, तो प्लीज़ जिनको भी आप मेल लिख रहे हो उनका नाम लिखिएगा।
बताइए कि आप कौन हो। सो, मैंने लिखा I am a graphic designer और मेरी इच्छा है कि मैं आपके साथ काम करना चाहता हूँ। बस ये तीन बातें मैंने टाइटल में लिखी जो कि सब्जेक्ट होती है मेन हमारी ईमेल्स की, उसमें मैंने ये लिखी। इसके बाद है I watching your channel videos long time, मैं आपके चैनल को लंबे समय से देखता आ रहा हूँ और मैं एक ग्राफिक डिजाइनर हूँ और मैं आपकी थंबनेल्स को अच्छा बना सकता हूँ, साथ में जो आपके सोशल मीडिया पोस्ट्स हैं उनको भी मैं इम्प्रूव कर सकता हूँ। और मैंने कहा I will promise you, मैं तुमसे वादा करता हूँ कि आप मेरे काम से डिसअपॉइंटेड नहीं होंगे। और फिर मैंने कहा कि प्लीज़ मुझे एक मौका दीजिए अपने आप को साबित करने का। तो ये चीज़ आपको लिखना चाहिए। इसके बाद मैंने कोई हवा में बात नहीं की, मैंने ये नहीं किया मैं इतना बड़ा ग्राफिक डिजाइनर हूँ, मैं ये हूँ, मैं वो हूँ, इन सब चीज़ों से बात नहीं चलती है। सामने वाला बंदा ऑलरेडी एक्सपर्ट्स होते हैं, वो समझ जाते हैं कि बंदा कहाँ पर बात कर रहा है, क्या बोल रहा है। तो ज़्यादा आपको दही मक्खन लगाने की ज़रूरत नहीं है। जितना आप रियल रहेंगे, जितना आप ऑनेस्ट रहेंगे, उतना चांस आपके लिए ज़्यादा है। तो मैंने यहाँ पे काम करके दिखाया। कई बार क्या होता है, वो मेल करते हैं, चलो कुछ काम करके दिखा दो आप हमें, कुछ बना के दिखा दो हमें। इतना टाइम नहीं था मेरे पास, तो मैंने सोचा कि मैं काम करना जानता हूँ तो कुछ पहले से ही करके दिखाया जाए, ताकि उनको रिप्लाई में तक देने में दिक्कत ना हो, वो फाइनल डिसीजन ले सकें। तो यहाँ पे मैंने सैम्पल्स भेजा और मैंने कहा प्लीज़ चेक बिलो अटैचमेंट। तो यहाँ पे मैंने कुछ अटैचमेंट्स भेजे थे कि आप वो भी चेक करिएगा। और यहाँ पे मैंने बिफोर एंड आफ्टर करके ये जो आप देख रहे हैं, ये इनकी यूट्यूब चैनल पर पहले थंबनेल थी सिक्स टिप्स मैग्नेटिक पर्सनालिटी। मैंने उसी थंबनेल को डाउनलोड किया किसी वेबसाइट से जाकर, उसका लिंक कॉपी किया एंड उस वेबसाइट पे गया, वहाँ से थंबनेल को डाउनलोड किया और यहाँ पे लगा दिया। और यहाँ पे लिखा कि सर ये आपका थंबनेल है जो आपने बनाया था और ये जो थंबनेल है ये मैंने बनाया है अपने स्किल्स से। आप चेक कर लीजिए, आपको यहाँ पे एक आइडिया मिल जाएगा कि मेरी स्किल्स कैसी हैं। आई होप आप भी देख सकते हैं कि उनको एक आइडिया मिल गया होगा इससे कि मेरी स्किल्स कैसी हैं। ये थंबनेल्स अगर मैं आपको जूम करके दिखाऊं तो सॉरी, थोड़ा सा जूम कर लेते हैं, ठीक है। ये देखिए, ये उनका थंबनेल्स था। इससे मुझे दो जगह समस्याएं दिख रही हैं। पहली बात तो दुनिया आपकी, यहाँ पर इनकी जो टाइपोग्राफी है वो थोड़ी सी मिस हो रही है। दूसरा यहाँ पे जो सर का सिलेक्शन है वो सही से नहीं आ पाया है। बाकी ठीक है, बैकग्राउंड सिलेक्शन अच्छा है, टेक्स्ट अच्छा लिया उन्होंने। दूसरा है, फिर मैं दिखाता हूँ कि मैंने क्या किया है। मेरे पास हाई क्वालिटी फ़ोटो नहीं था पहले इनका, क्योंकि मैंने काम तो किया नहीं है और ना ही इन्होंने मुझे हाई क्वालिटी फ़ोटो दिया। तो एक रेमनी ऐप आता है, उसमें मैंने इनकी फ़ोटो को हाई रेजोल्यूशन किया ताकि हाई क्वालिटी फ़ोटो मैं इनको दिखा सकूं। फिर मैंने अपने हिसाब से मैग्नेटिक चमकदार पर्सनालिटी वाली बात थी, तो जो टेक्स्ट है मैंने उसको हाईलाइटेड रखा और यहाँ पे जो मैग्नेटिक लगी हुई है जहाँ से लाइक्स और इमोजीज चिपक रही हैं, एक मैग्नेटिक का साइन होता है, आप जानते ही होंगे। तो ये सारी चीज़ मैंने यूज की इस थंबनेल में। और यहाँ पे लिखा है बड़े बड़े अक्षरों में दुनिया आपकी फैन हो जाएगी। तो यहाँ पे टाइम कोड से ये लाइन छिप रही है तो मैंने क्या किया है, थोड़ा यहाँ पे जगह छोड़ दी है ताकि टाइम कोड भी आराम से आ सके इसी थंबनेल में। तो इस तरीके से मैंने थंबनेल दिया उनको और कहा कि प्लीज़ मैंने कुछ अटैचमेंट भी भेजे हैं, आप उनको भी चेक करिए। इसके बाद मैंने अपने आप को इंट्रोड्यूस किया। मेरा नाम विजेंद्र कुशवाहा है और मैं एक प्रोफेशनल वीडियो एडिटर हूँ और एक ग्राफिक डिज़ाइनर हूँ। आप मुझे इस नंबर पर संपर्क कर सकते हैं और ये भी कह दिया कि मैं WhatsApp पर भी अवेलेबल होता हूँ। अब सबसे बड़ी बात, जो अटैचमेंट मैंने भेजे हैं उन्हें दिखाता हूँ। ये जो फर्स्ट अटैचमेंट है ये एक इनकी कम्युनिटी पोस्ट थी, उससे मैंने एक डिज़ाइन बनाया। अगेन ये सारे फ़ोटो मेरे पास एचडी में नहीं थे, मैंने रेमिनी ऐप से इनको हाईलाइटेड किया, एनहांस किया, देन फिर पोस्ट बनाया। ये डिज़ाइन मैंने बनाया था अनुराग जी के लिए और इनका बिफोर एंड आफ्टर ये है। ये डिज़ाइन इनका डला हुआ था इनके कम्युनिटी टैब पर, मैंने वहाँ से इस डिज़ाइन को उठाया और डिज़ाइन उठाने के बाद ऐसा कुछ बना के दे दिया। अब आप कहेंगे कि मैं फ्री में काम क्यों करूं? ये फ्री काम नहीं होता है जी कि मेल का कोई रिप्लाई क्यों देगा। ऐसी ईमेल तो उनके पास हज़ारों आती होंगी जो कहते होंगे सर मैं ग्राफिक डिज़ाइनर हूँ, मुझसे अच्छा डिज़ाइनर कोई नहीं है, आप मुझसे बनवा कर देखिए। इन बातों से काम नहीं चलता, बनाकर दिखाइए आप। अब क्या होता है, अभी देखिए, फिर मैंने कुछ कंपैरिजन करना चाहते हैं, ऐसे कि थंबनेल्स मैंने बना के भेज दी ये वाली जो आपको हाई में दिख रही होगी, इसका फिर मैंने कंपैरिजन भी भेजा कि ये कंपैरिजन है, ये बिफोर एंड आफ्टर है। कई बार क्या होता है उनको ये भी दिक्कत ना आए कि वो दो दो स्क्रीन खोल के देखें कि यार इसने ये थंबनेल बनाई है तो इसको यूट्यूब पर सर्च करके देखो, हाँ हमारी थंबनेल जैसी है या नहीं है। तो प्लीज़ उनको कष्ट मत दीजिए, आप बिफोर एंड आफ्टर एक ही स्क्रीन बता दीजिए ताकि वो डिसीजन ले सकें। इसके बाद तो मैंने यही किया, ये भी बिफोर एंड आफ्टर दे दिया ताकि उनको अलग अलग स्क्रीन पर स्विच ना करना पड़े। तो इस बात का आप ध्यान रखिए। अब बात करते हैं इनका रिप्लाई कैसे आया। मुझे रिप्लाई आ चुका था, हाय विजेंद्र ग्रीटिंग्स, और इन्होंने कहा kindly share some your previous work. इन्होंने कहा कि कुछ अपना पिछला काम दिखाइए और साथ में बताइए कि आप कितना चार्ज करेंगे, और इसके बाद इनको ठीक लगता है तो ये मेरे साथ काम करने के लिए तैयार हो जाएंगे। ये इनकी मैनेजर हैं, इन्होंने मुझे रिप्लाई किया था, निहारिका शर्मा। और इसके बाद मैंने इनका जो रिप्लाई दिया इस मेल का, इस मेल का मैंने रिप्लाई दिया, thank you for response, hi Niharika, I am very happy with your reply. मतलब मुझे आपकी जवाब से बहुत खुशी हो रही है। और मैंने क्या कहा, तो मैंने यहाँ पे कहा कि प्लीज़ मुझे कुछ मिनट दीजिए ताकि मैं अपने आप को प्रेजेंट कर सकूँ। अगेन मैंने जो ग्राउंड रखा, जो बेस रखा अपने आप को प्रेजेंट करने का, पहली बात तो रखी हॉनेस्टी और दूसरा रखा रियल। मैंने कोई हवा में बातें नहीं की, कुछ भी झूठ नहीं बोला, कुछ भी बड़ा नहीं बोला, मैं एज सिंपल एज रहने की कोशिश किया मैंने।
मैंने बोला कि I don't have many clients, मैंने कि मेरे पास ज़्यादा ग्राहक नहीं है या मैंने ज़्यादा लोगों के साथ काम नहीं किया है। But we have some amazing clients, मतलब मैंने जिनके साथ काम किया है वो अद्भुत है। एंड मैंने ये भी कहा है कि हम जिनके साथ भी काम करते हैं वो लंबे समय तक हमारे साथ काम कर रहे हैं, वो भी हमें छोड़ के नहीं गए और हम भी ने भी उन, हमने भी उनको नहीं छोड़ा, हम साथ में लंबे समय से काम करते आ रहे हैं। और दूसरा कि वो मेरे डिज़ाइन से बहुत खुश हैं और मेरी वीडियो एडिटिंग से भी काफ़ी खुश हैं मेरे क्लाइंट्स। और मैंने इनसे ये भी कहा कि मैं आपके काम को समझता हूँ और मैं बहुत पैशनेट हूँ आपके लिए काम करने के लिए, तो मैंने ये यहाँ पे लिख दिया। इसके बाद इन्होंने प्राइस के बारे में पूछा था कि प्राइस कितना लोगे आप, कितनी कॉस्ट करोगे इसके लिए। तो मैंने कहा price and cost will decide after some work completion. हर कोई ये चाहता है कि प्राइस, कीमत ये सब बाद में डिसाइड हो जाए तो बेहतर है कि पहले हम इनका काम देख लें ताकि हम डिसाइड कर सकें कि इन्होंने कितना काम किया है और हम इनको कितना दे सकते हैं। तो मैंने कह दिया कि we will decide after some work completions, कि हम जो काम करेंगे उसके बाद प्राइस का डिसाइड कर लेंगे, अभी इतना ज़रूरी नहीं है प्राइस हमारे लिए। और हम मैंने ये भी कहा कि we also respect your budget, अगर आपका बजट कम भी होगा तो हम उसकी भी रिस्पेक्ट करते हैं, उसको भी देख लेंगे। इसके बाद मैंने एक आइडिया भी दे दिया ताकि उनको भी एक रिप्लाई मिल जाए कि मुद्दा है क्या, वरना सोचेंगे कि मैंने जो पूछा था उसका जवाब तो दिया नहीं। तो मैंने लिखा just an idea, we charge existing client, मतलब जो हमारे पहले से ग्राहक हैं उनसे हम 300 पर मिनट वीडियो के लिए चार्ज कर रहे हैं और 300 पर मिनट थंबनेल के लिए चार्ज कर रहे हैं। ये मैंने उनको एक आइडिया भेज दिया ताकि उनको एक आइडिया हो जाए कि हम कितना चार्ज कर रहे हैं अभी। इसके बाद मैंने बोला कि मैंने जो पिछला काम किया था, मेरा जो प्रीवियस काम है उन क्लाइंट्स के साथ, उसका मैंने अटैचमेंट में सैम्पल्स भेजे हैं, आप वो चेक कर सकते हैं। इसके बाद मैंने यहाँ पे एक थोड़ा सा ग्राफिक बना के लगा दिया अपना ईमेल्स में ही कि ये हमारा लोगो है, और अपनी हॉबीज ज़रूर लिखिएगा ताकि उनको एक आइडिया मिल जाए कि आप किस तरह के पर्सन हैं। तो मैंने हॉबीज़ लिखी, मुझे फ़ोटोग्राफी अच्छी लगती है, दूसरा पेंटिंग एंड ड्राइंग करना मुझे अच्छा लगता है फ्री टाइम में। इसके बाद मैं मूवीज़ देखना भी पसंद करता हूँ। तो मैंने यहाँ पे अपनी ये तीन हॉबीज़ दिखा दी, साथ में contact number and mail ID. इसके बाद सैम्पल से मैंने अपना ये वीडियो दिखा दिया। इस वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप ये वीडियो देख सकते हैं। इस वीडियो में सिर्फ वही है जिन क्लाइंट्स का मैंने काम किया है और वो काम मैंने कैसा किया है वो इस वीडियो में है, और मेरे क्लाइंट्स मेरे बारे में क्या कहते हैं उनका टेस्टिमोनियल रिव्यूज भी इस वीडियो में है। अगर आप भी देखना चाहते हैं तो इस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप चेक कर सकते हैं। यहाँ पे प्ले करूँगा तो ज़्यादा टाइम हो जाएगा और ये अच्छा नहीं रहेगा इस वीडियो में प्ले करना।
दूसरा है कि करीब ये जो पीडीएफ बना के मैंने भेजा है, इसमें मेरे डिज़ाइंस हैं। ये डिज़ाइंस मैं आपको नहीं दिखा सकता क्योंकि ये पब्लिक के लिए दिखाना अलाउ नहीं है। और इसमें करीब मेरे डिज़ाइंस हैं 20 से 25 डिज़ाइन मैंने इनको भेजे हैं जो कि मैंने बनाए हैं अपने क्लाइंट्स के लिए। इन जो डिज़ाइंस की पीडीएफ है, इनमें जो मैंने कंपनी के लिए काम किया है वो कंपनी इंडिया से भी हैं और अदर कंट्री से भी हैं, जैसे न्यूजीलैंड है और पाकिस्तान, दुबई, अलग अलग कंट्री के लिए मैंने काम किया है। तो सारी कंपनियों की वेबसाइट का मैंने यहाँ पे बताया है। और इसके बाद इनका मेल आया, रिप्लाई आया, आप अच्छा कर रहे हैं, Anurag sir wants to talk. Anurag मुझसे बात करना चाहते थे, अनुराग सर, तो उन्होंने क्या कहा कि हम 11 बजे बात करते हैं। तो नेक्स्ट डे एक इवेंट था मेरी फैमिली में, फिर भी मैंने टाइम निकाल के उनसे हाँ बोल दिया, क्योंकि मैं मना नहीं करना चाहता था, क्योंकि मुझे रिप्लाई आ चुका था, वो मुझसे बात करना चाह रहे थे, तो मैं उनको ये नहीं कह सकता था कि मेरे घर में इवेंट है और मैं आपसे बात नहीं कर पाऊँगा। लेकिन मैंने लिखा कि मैं बात नहीं कर पाऊँगा, लेकिन उनका कॉल आ गया तो मैंने बात कर ली। और यहाँ पे बस इतना ही है। इसके बाद हमने काम किया, मैंने इनकी कुछ थंबनेल्स ही बनाई हैं, आप देख सकते हैं। यहाँ पर आप देखें तो ये जो थंबनेल है ये मैंने बनाई है इस वीडियो का। बाकी ये जो फर्स्ट में तीन वीडियोज आपको दिख रहे हैं, ये तीनों वीडियो की थंबनेल मैंने बनाई है। और ये थंबनेल्स कैसी हैं आप इनके चैनल पर जाकर चेक कर लीजिएगा। तो इस तरीके से मैंने एक ईमेल लिखी और मैंने वहाँ से काम पाया। तो प्लीज़, तो आप काम ढूंढ रहे हैं तो बस पहले बिलीव रखिए कि आप कर सकते हैं। आपको लगता होना चाहिए कि आप इनसे अच्छा कर सकते हैं, जिनका काम हो रहा है उससे अच्छा कर सकते हैं। और तीसरी सबसे बड़ी बात यह है कि आप अगर आप किसी से जुड़ रहे हैं तो उन्हें बस प्योरिटी में रखिए, क्योंकि आप उन्हें मेल कर रहे हैं, क्योंकि आप उन्हें ईमेल कर रहे हैं, तो जब वो जवाब दें तो उनका जवाब फास्ट देना चाहिए, उनके लिए कॉल पे अवेलेबल रहना चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि आपने किसी को बोल दिया कि मैं आपका काम कर सकता हूँ और आप ना तो कॉल पे अवेलेबल हैं ना व्हाट्सएप पे अवेलेबल हैं। ऐसा नहीं होता है। इससे उनको लगेगा कि आप काम के लिए ज़्यादा इंटरेस्टेड नहीं हैं। तो प्लीज़ अगर आप काम ढूंढ रहे हैं तो प्लीज़ आप उन लोगों से काम मांगे जिनको आप ऑलरेडी जानते हो और आपको लगता है कि आप उनका काम बेटर कर सकते हो। ज़रूरी नहीं है कि आप यूट्यूबर को ही कांटेक्ट करो, ज़रूर नहीं किसी कंपनी के लिए ही कांटेक्ट करो। आपके लोकल में जो भी शॉप्स हैं उनके बैनर्स देखिए, किसी रेस्टोरेंट की मेन्यू देखिए, उनके नए नए कैटलॉग्स देखिए और उनके नए नए बैनर्स देखिए, उनके सोशल मीडिया पेजेस चेक करिए और उन्हें कुछ ना कुछ डिज़ाइन बना के भेजिए फ्री में कि देखिए आपके डिज़ाइन ऐसे थे, मैं आपके लिए ऐसे बना सकता हूँ। तो चांसेस ये हैं कि आपको काम मिलने के चांसेस ज़्यादा हैं, क्योंकि आप उन्हें पहले करके दिखा रहे हो। पहले ये नहीं बोल रहे हो कि आप मुझे पैसा दो इसके बाद मैं आपको कुछ बना के भेजता हूँ। ये सही अप्रोच नहीं है, क्योंकि वो आपको जानते नहीं हैं। तो पहली बात आप एक इम्पैक्ट क्रिएट करो कि आप उनका इतना अच्छा काम कर सकते हो जिससे वो आप पे विश्वास करें और आपको काम दें। उम्मीद करता हूँ कि छोटा सा वीडियो था, आपको पसंद आया हो। माफ़ कीजिए मेरे यहाँ पे लाइटिंग अच्छी नहीं है, बरसात का मौसम है, बहुत सारे मेरे रूम में कीड़े भी आए रखे हैं, तो इसके लिए बहुत बहुत माफ़ी चाहता हूँ और ज़्यादा अच्छी क्वालिटी नहीं दे पाया हूँ वीडियो की, इसके लिए बहुत बहुत माफ़ी है। और मैं मिलूँगा आपसे एक न्यू वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय। वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर लीजिएगा।